उम्र गुज़री है इसी दश्त की सयाही में, पाँचवीं पुश्त है शब्बीर की मद्दाही में। शहनशाह मरसिया मीर बब्बर अली अनीस फ़न मरसिया गोई के शहनशाह और बादशाह कहलाते हैं। मरसिया गोई को कमाल दर्जे तक पहुंचाना और इसको ज़िंदा और जावेद बनाना ये Meer Anees का ही कमाल है। Meer Anees को मरसिया गोई और मरसिया निगारी जो है विरसे में मिली है। उनके वालिद मीर मोहम्मद मुस्तहसिन खलीक एक बड़े मरसिया निगार थे, एक बड़े मरसिया गो शायर थे। Meer Anees 1802 में फैज़ाबाद में पैदा हुए हैं और 1874 में लखनऊ में Meer Anees का इंतकाल हुआ है। Meer Anees ने बहुत सारे मरसिए लिखे। इब्तिदा इन्होंने गज़ल से की थी, लेकिन जल्द ही ये मरसिए की तरफ लौट आए और जो मरसिए इन्होंने लिखे हैं, लोगों ने लिखा है कि इनके जैसे मरसिए आज तक लोग लिख नहीं पाए। तो Meer Anees की कब्र पर आज हम आपको ले जाने वाले हैं और उन ये वीडियो, ये विजुअल आपके सामने है। आप देख सकते हैं कि इस रास्ते से होते हुए हम Meer Anees के घर की तरफ जा रहे थे। ये रास्ता जो है, आप नखास चौराहे से तकरीबन डेढ़ दो किलोमीटर पहले एक ढलाव है, टुंडे कबाबी, वहाँ पे एक बहुत ही मशहूर दुकान है टुंडे कबाबी, उसका पता आप लोग पूछ लें। वो एक ढलाव की तरफ जाके एक गली में है। आप उस ढलाव का पता कर लें कि वो ढलाव कहाँ है। उस ढलाव से जब आप आगे जाएंगे तो एक फव्वारा है, फव्वारे के बगल से एक गली जाती है जो कि कूचा Meer Anees के नाम से मशहूर है। हालांकि इसका पता वहाँ के जो रहने वाले हैं उनको भी बहुत ही कम है, आसपास वाले Meer Anees को बहुत ही कम जानते हैं, कुछ लोग हैं जो जानते हैं। तो कुछ लोग से अगर आपकी मुलाकात हो जाती है तो आपको आसानी से उस रास्ते का पता चल जाएगा, वरना बड़ी दिक्कत होती है। मुझे बहुत आगे पीछे वहाँ पर करना पड़ा और किसी तरह से मैं इस रास्ते तक पहुँचा हूँ। और इस रास्ते के ज़रिए से जब मैं Meer Anees के मकबरे पर पहुँचा,
यहाँ ताला लगा हुआ है, देखते हैं कोई सूरत निकलती है कि नहीं।
इसके मकबरे पर चैनल लगा हुआ है और चैनल पे ताला लगा हुआ है। बगल में घर था, उस घर में मैंने आवाज़ दी। घर के अंदर वालों ने बताया कि आप यहाँ से खान बहादुर साहब के घर पर चले जाएं, वहाँ पे आपको इस मकबरे की चाबी मिल जाएगी। लिहाजा मैं खान बहादुर साहब के घर की तलाश में निकल गया और पूछते पूछते मैं इन रास्तों से गुज़रते हुए इधर से कभी रास्ते में कुछ लोगों से पूछा कि खान बहादुर साहब के घर जाना है, तो लोगों ने बताया कि आगे जाइए, एक बड़ा सा दरवाज़ा है। वहाँ मैं किसी तरह से ये Meer Anees साहब के जो पुश्तैनी घर था उस घर तक मैं पहुँचा और दरवाज़ा जाके जैसा कि आप देख सकते हैं कि बहुत बड़ा दरवाज़ा है।
काफ़ी बड़ा दरवाज़ा है। मैं उस पर दस्तक दे रहा था और मुझे यकीन था कि ये दस्तक अंदर तक जा नहीं रही होगी, आवाज़ मेरी पहुंच नहीं रही होगी, क्योंकि दरवाज़ा बहुत बड़ा था। बहुत देर तक मैं वहाँ खड़ा था, बहुत देर तक वहाँ मैं खड़ा था। काफ़ी टाइम हो गया, तकरीबन एक घंटे तक मैं वहाँ खड़ा रहा। तो एक साहब जो है वहाँ पे आते हैं, जो कि उस घर में जो कि Meer Anees की सातवीं पुश्त के लोग रह रहे थे, उनके दोस्तों में से थे। वो आते हैं, वो अपने दोस्त को कॉल करते हैं और कॉल करने के बाद उनको बुलाते हैं और उनके साथ मैं मकबरे के अंदर जाता हूँ। तो इनके साथ देखिए मैं मकबरे में अंदर जा रहा हूँ। ये जो नीली कलर की शर्ट पहने हुए हैं, ये अपने आप को Meer Anees की सातवीं पुश्त में से अपने आप को बता रहे थे और साथ में उनके दोस्त थे जिनके ज़रिए से मुझे आसानी से ये इन इनसे राब्ता हो सका और मैं इन लोगों के साथ उस मकबरे के अंदर जाता हूँ। मकबरे के अंदर की जो विजुअल है, उस कब्र की जो फ़ोटो है और आसपास का इलाका है, उसको मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये अब मकबरे के अंदर तो सफाई थी, ठीक ठाक था, मकबरा मेंटेन था, लेकिन आसपास का जो इलाका था उसके इर्द गिर्द का, वो मतलब कि काफ़ी गंदगी थी और काफ़ी उजड़ा हुआ मालूम हो रहा था। आप वीडियो में देख सकते हैं। ये जो नीले कलर की शर्ट पहने हुए हैं, ये अपने आप को Meer Anees की सातवीं पुश्त से बता रहे थे। आइए कुछ Meer Anees के ताल्लुक़ से, उनकी शख्सियत के ताल्लुक़ से कुछ बातें भी हो जाएं। शहंशाह marsia Meer Anees का नाम मीर बब्बर अली था और तखल्लुस अनीस था। इब्तिदा में Meer Anees जो है हज़ीं तखल्लुस रखते थे। इमाम बख्श नासिख के मशवरे पर उन्होंने अपना तखल्लुस हज़ीं से अनीस कर लिया। Meer Anees फ़ैज़ाबाद में पैदा हुए हैं। उनके परदादा मीर ग़ुलाम हुसैन ज़ाहिक दहली की तबाही के बाद अपने बेटे मीर हसन के साथ दहली को छोड़कर फ़ैज़ाबाद चले आए। Meer Anees ने अपने वालिद मीर खलीक के ज़ेर साया तालीम व तरबियत पाई। मीर नजफ़ अली फ़ैज़ाबादी और मौलवी हैदर अली लखनवी से भी तालीम हासिल की। अनीस की वालदा भी एक तालीम याफ्ता ख़ातून थीं और फ़ारसी ज़बान पर काफ़ी पकड़ थी। अनीस की इब्तदाई तालीम व तरबियत में उनकी वालदा का बड़ा हाथ है। Meer Anees का मुताला बहुत वसी था, अरबी फ़ारसी पर अच्छी पकड़ थी। इन तमाम उलूम के अलावा उस उलूम पर भी उनकी अच्छी पकड़ थी जो उस ज़माने में राइज थे, जैसे उरूज़, मंतिक, फ़लसफ़ा, तिब। इसके अलावा कुरान और हदीस पर भी उनको अच्छी पकड़ थी। Meer Anees के कुछ अशआर भी मैं आपके सामने पढ़ देता हूँ, जैसा कि उनका ही बड़ा मशहूर शेर है कि जद्दो आबा के सिवा और की तकलीद ना हो, लफ्ज़ मुग़लक ना हो, गंजलक ना हो, ताक़ीद ना हो।
एक इसके अलावा उनका शेर है कि ठंडी ठंडी वो हवाएं वो बयाबां वो सहर, दम बदम झूमते थे वज्द के आलम में शजर। एक शेर उनका है कि दबदबा भी हो मसाइब भी हो तौसीफ़ भी हो, दिल भी महजूज़ हो रिक़्क़त भी हो तारीफ़ भी हो। इसके अलावा उनका शेर है कि ज़ाहिद ऐसे थे कि मुमताज़ थे अबरारों में, आबिद ऐसे थे कि सजदे किए तलवारों में। शेर है कि लफ्ज़ भी चुस्त हो मज़मून भी आली होवे, marsia दर्द की बातों से न खाली होवे।